Uttarakhand के हालात बहुत ज़्यादा खराब चल रहे हैं। पिछले तीन चार दिनों से Uttarakhand में बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है और ये मोस्ट प्रॉब्ली रिट्रीटिंग मानसून की वजह से हो रही है। मानसून वापस जा रहा है, ना केवल Uttarakhand, मध्य प्रदेश, केरला में भयंकर बारिश देखने को मिली है। केरला में भी जान माल का नुकसान हुआ। लेटेस्ट अपडेट के हिसाब से Uttarakhand में तेईस लोगों के मरने की खबर आ रही है। इनफैक्ट ये रेलवे लाइन है जो कि दिल्ली को काठ गोदाम से जोड़ती है और बीच में है गौला नदी Uttarakhand में, और ये रेलवे लाइन पूरी की पूरी डिस्ट्रॉय हो चुकी है इन floods की वजह से। Nainital नाम का जो फेमस आपका टूरिस्ट स्पॉट है वो India से कट ऑफ हो चुका है। Nainital जाने वाली तीन सड़कों पे भयंकर लैंडस्लाइड्स हुई हैं और ओवरऑल वो सड़कें तबाह हो चुकी हैं। Nainital ब्लॉक हो चुका है। ओवरऑल Nainital के अंदर बहुत सारे लोग फंसे हुए हैं और ये सब कुछ हो रहा है अनसस्टेनेबल डेवलपमेंट एक्टिविटीज की वजह से। So it is high time Kerala और Uttarakhand को देखते हुए हमारी सरकार Sustainable Development पॉलिसीज लेके आए और कंस्ट्रक्शन को तरीके से इंप्लीमेंट करे।